हेलो बच्चों, Jee main 2024 का क्वेश्चन है ये 27 जनवरी शिफ्ट वन का। A thin metallic wire having cross sectional area of 10 to the power minus four metre square is used to make a ring of radius 30 centimetre. तो जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है किसी वायर का वो 10 to the power minus four metre square है, और जो हम लोग रिंग बना रहे हैं उस रिंग का जो रेडियस होगा, मतलब अपने पास एक वायर है, उस वायर से हम लोग, है ना, इस वायर से हम लोगों ने एक रिंग बनाया, उसका रेडियस हमें दिया हुआ है। A positive charge of 2 pi coulomb is uniformly distributed over the ring. Ring पे बच्चों हम लोगों ने इतना चार्ज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। While another positive charge, दूसरा positive charge 30 picocoulomb is kept is kept at the centre of ring. The tension in the ring is, tension पूछ रहा है बच्चों आपसे यहाँ पर, ठीक है। ग्रेविटी को नेग्लेक्ट करने के लिए बोला गया। सबसे पहले हम लोग एक रिंग बनाएंगे, देखिए, तो इस रिंग में हम सोचेंगे पहले टेंशन होगा क्यों। देखिए अगर इस रिंग पे यूनिफॉर्मली चार्ज हम लोगों ने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, 2 पाई बोला गया है ना, तो 2 पाई चार्ज को अगर आप यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो सबसे पहली बात कि इनमें क्या होगा कि इधर का जो छोटा सा सेगमेंट लीजिए आप, है ना, तो इधर का स्मॉल सेगमेंट, इधर का स्मॉल सेगमेंट क्या करेगा, एक दूसरे को अपोज करेगा, है ना। इधर का स्मॉल सेगमेंट पर चार्ज मान लीजिए डी क्यू है, इधर भी डी क्यू है, तो क्या हुआ, एक दूसरे पर रिपल्सिव फोर्स लगा के, है ना, पुश करेगा, है ना, रिपेल करेगा। That means कि ये रिंग जो है ना और एक्सपेंड करने की कोशिश करेगा अपने आप को। तो मान लो अगर और एक्सपेंड कर पाता तो क्या होता, बाद में इतना इतना एक्सपेंड होकर के ऐसा हो जाता है ना, और अगर और एक्सपेंड होता तो और फैलता ये, ठीक। तो अब यही चीज़ पूछा गया। तो देखो यहाँ पर कि मतलब जब एक्सपेंशन होगा या फिर एक्सपेंशन यहाँ बोला नहीं गया वर्ड, बट आपसे ये बोला गया कि जब टेंशन होगा तो कितना होगा, है ना। तो टेंशन हम लोग को निकालना है बच्चों, और टेंशन क्यों होगा, क्योंकि वो एक्सपैंड करने की कोशिश करेगा इसलिए टेंशन होगा, है ना। तो अब यहाँ पे बोला गया कि सेंटर पे भी एक चार्ज रख दिया गया, कुछ मान लो क्यू नॉट चार्ज रख दिया। तो आप एक काम करें, छोटे से सेगमेंट से देखिए, है ना, स्मॉल सेगमेंट से आप देखिए कि हम लोगों ने एक स्मॉल सेगमेंट यहाँ पर लिया, इधर ऐसे स्मॉल सेगमेंट ले लिया। तो इस स्मॉल सेगमेंट में जो एंगल बनाएगा अपने सेंटर पर वो कितना बनाएगा, डी थीटा, ठीक है। तो अब क्या होगा, जब यहाँ पर मान लीजिए ये जब पूरा ये छोटा सा सेगमेंट जब एक्सपैंड होगा तो यहाँ पर टेंशन लगेगा इधर की तरफ और इधर की तरफ टेंशन लगेगा, क्योंकि ये पूरा एक्सपैंड होने की कोशिश करे तो ऐसे जाएगा ना, तो ये टेंशन से खींचेगा इसको। तो इस पर बच्चों टेंशन इस डायरेक्शन में लग जाएगा टेंजेंट के अलोंग, और इस पर भी टेंशन लगेगा टेंजेंट के अलोंग, ओके। तो इधर टेंशन हो गया, ओके। अब इधर में देखिए तो इधर में अगर हम इसको बीच से डिवाइड करते हैं बच्चों तो ये एंगल कितना बनेगा, d theta by two. Similarly इधर भी बनेगा d theta by two. Okay, अब एकदम इसी लाइन के पैरेलल में यहाँ लाइन ड्रॉ कीजिए, तो अगर इसी लाइन के पैरेलल में हम लोग लाइन यहाँ ड्रॉ करेंगे, है ना, तो यहाँ पर एंगल कितना बनेगा, डी थीटा बाई टू। फिर इधर में देखिए तो ये लाइन और ये आपस में परपेंडिकुलर, ओके, एंड ये रेडियस और टेंजेंट आपस में परपेंडिकुलर, तो अगर रेडियस और टेंजेंट आपस में परपेंडिकुलर होगा तो अगर ये d minus, uh, d theta by two है तो ये ninety minus D, uh, ninety minus d theta by two होगा, और यहाँ पर ये नाइन्टी है पूरा ये एंगल, तो अगर ये नाइन्टी माइनस, अगर ये कंप्लीट नाइन्टी है और ये डी थीटा बाई टू होगा, ninety minus d theta by two होगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बच्चों डी थीटा बाई टू, क्योंकि ये जो एंगल है ये ninety minus d theta by two होगा, है ना, और टेंशन यहाँ पर टी, यहाँ पर टेंशन टी। तो अब देखिए क्या होगा इसमें कि ये जो चार्ज है और जो हम लोगों ने स्मॉल सेगमेंट लिया यहाँ से लेकर के पूरा यहाँ तक, इसका कुछ चार्ज होगा स्मॉल सेगमेंट का क्यू, डी क्यू, तो इस पे फोर्स लगेगा इधर, क्योंकि ये भी पॉजिटिव है ये भी पॉजिटिव है, तो रिपल्सिव फोर्स लगेगा। तो इस रिपल्सिव फोर्स को, क्योंकि ये वायर एक्सपेंड हो नहीं रहा, कोशिश कर रहा है एक्सपेंड करने का बट हो नहीं रहा, तो इसका मतलब कि यहाँ पर टेंशन जनरेट होगा ना, तो उस टेंशन को कौन बैलेंस करेगा, ठीक है, या फिर इस फोर्स को कौन बैलेंस करेगा, टेंशन करेगा, हम ऐसा भी बोल सकते हैं। तो आप देखिए इसका जो कंपोनेंट आप ब्रेक करेंगे तो इस टी का कंपोनेंट इधर में आएगा T cos d theta by two, और बच्चों इधर क्या आएगा T sine d theta by two. Similar process से बच्चों इधर भी आएगा टी साइन, बिल्कुल वही same process d theta by two, और इधर में क्या आ जाएगा बच्चों T cos d theta by two, क्योंकि इधर में जो एंगल बनेगा वो डी थीटा बाई टू बनेगा। तो इसका मतलब कि ये दोनों तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, बट ये मिलकर, ये मिलकर क्या करेंगे, एफ को, डी एफ को बैलेंस कर देंगे। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे कि two T sine d theta by two is equal to D F, that is a small force. और स्मॉल फोर्स क्या लिखेंगे हम लोग, तो किसके किसके बीच का फोर्स है, तो K into D Q into Q naught by radius का स्क्वायर, तो रेडियस का स्क्वायर कर दीजिए, क्योंकि ये स्मॉल सेगमेंट है, यहाँ पे आपको ज़्यादा बड़ा दिख रहा है बट है स्मॉल सेगमेंट, तो इनके बीच का डिस्टेंस रेडियस ही रहेगा। ओके, और ये एंगल बहुत ही छोटा है तो साइन थीटा को हम लोग थीटा लिख सकते हैं, तो ये कितना हो जाएगा two T into d theta by two, two से two cancel, is equal to K into Q naught by R square into d Q. तो यहाँ से हम लोगों को देखिए क्या मिलेगा, T into d theta is equal to K Q naught by R square into d Q. अब हम लोग को डी क्यू नहीं मालूम है बच्चों, तो हमें डी क्यू निकालना पड़ेगा। हम डी क्यू कैसे फाइंड करेंगे देखें, तो कंप्लीट टू पाई आर जो सर्कमफ्रेंस है उस पर कितना पाई, कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूट किया, तो टू पाई, तो यूनिट में कितना हो जाएगा, यूनिट जो डिस्टेंस लेंथ है उसका आर्क का, उसमें कितना हो जाएगा, तो वन बाई आर हो गया, इतना कुलम। तो फिर तो बच्चों टू पाई आर अगर इसमें है ना पूरे सर्कमफ्रेंस पे अगर चार्ज टू पाई है तो यूनिट में निकाल लिया हम लोगों ने two pi upon two pi R करके, है ना, तो ये कितना हुआ वन बाई आर हो गया। तो अब इतने से देखो, अब ये टू पाई आर पूरा लेंथ था ना, तो ये छोटे से सेगमेंट डीएल में कितना होगा ये भी देखना पड़ेगा। तो छो-, छोटे से सेगमेंट डीएल में अगर हम लोग निकालेंगे बच्चों, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे कि डीएल में जो होगा वो one by R into D L होगा, और ये क्या हो गया डी क्यू। बट अब डीएल कितना है ये नहीं मालूम है, तो हम लोग जानते हैं कि एंगल इज इक्वल टू क्या लिखते हैं हम लोग, आर्क अपॉन रेडियस। आर्क क्या है, डीएल है, रेडियस आर है, तो यहाँ से डीएल निकालेंगे तो कितना मिलेगा, डीएल इज इक्वल टू आएगा आर डी थीटा। देन आप यहाँ पे डी क्यू रखें तो D Q is equal to हो जाएगा डीएल की जगह पे आर डी थीटा रख दीजिए अपॉन आर, तो यहाँ से आर से आर कैंसिल, तो आपको क्या मिलेगा ओनली डी थीटा। तो D Q is equal to मिल जाएगा आपको डी थीटा ओनली। तो अब यहाँ से आप रखिए टेंशन में ये जो फॉर्मूला है उसमें, तो T into d theta is equal to K into Q naught by R square into, into अब यहाँ से हम लोग डी थीटा रख देंगे तो डी थीटा से D, d theta cancel, then बच्चों टेंशन कितना आ जाएगा K Q naught by R square, और क्यू नॉट का वैल्यू रखिए यहाँ पर, के का वैल्यू रखिए, तो के का value ten, nine into ten to power nine, Q naught का वैल्यू थर्टी पीको में रखें, और ये आप रखें यहाँ पर R square that is thirty centimetre था रेडियस इसका, तो आप इसका स्क्वायरिंग करेंगे तो देखिए क्या मिलेगा हम लोगों को। सबसे पहले ऊपर में मिलेगा two seventy into ten to the power minus three and denominator में आ जाएगा ये nine hundred into ten to the power minus four. तो अब एक ज़ीरो और इसका थ्री ज़ीरो कैंसिल, एक इससे कैंसिल होगा और ये थ्री से कैंसिल होगा, तो आपको जो यहाँ टेंशन मिलेगा बच्चों वो होगा थ्री न्यूटन। तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री न्यूटन, यहाँ पर फिल कर दीजिएगा थ्री।